Welcome back to living the law of one. Living the law of one में जादुई व्यक्तित्व के साथ काम करने के बारे में अगला सत्र है। जादुई व्यक्तित्व के तीन पहलू हैं, शक्ति, प्रेम और ज्ञान। तथाकथित ताकि निपुण के बुनियादी उपकरण को उपकरण को विकसित करने में प्रत्येक पहलू पर ध्यान दिया जाए। अर्थात ये स्वयं है। ये किसी भी तरह से तीन पहलुओं वाला व्यक्तित्व नहीं है, व्यक्तित्व नहीं है। एक, ये एकता का अस्तित्व है, छठे घनत्व का अस्तित्व है और जिसे आप अपना उच्च स्वतः कहते हैं उसके समतुल्य है। और साथ ही ये अनुभव की विविधता और भावनाओं की सूक्ष्मता से अत्यधिक समृद्ध व्यक्तित्व है। नवजात नए लोगों के लिए जो इसके बारे में बहुत ज़्यादा नहीं जानते हैं या जिन्होंने अभी नया नया lawofone समझा है या मेडिटेशन शुरू किया है या मैनिफेस्टेशन वगैरह शुरू किया है, उनके लिए वो बताती हैं कि तीन पहलू उनके लिए दिए गए हैं। अपने व्यापार के उपकरणों का दुरुपयोग ना करें, मतलब कि जो भी आप काम कर रहे हैं, जिस तरह से भी कर रहे हैं, उसे ईमानदारी से करें, बल्कि उन उपकरणों को प्रेम और ज्ञान के केंद्र में संतुलित रूप से देखें और इस प्रकार सेवा करने के लिए शक्ति की तलाश करें। आ, ये आ, वो कह रहे थे। आगे कहते हैं कि ज्यादातर लोग जब मैजिक या जादूगर के बारे में सोचते हैं तो उन्हें लगता है कि हाँ, वो स्टेज पे खड़ा हुआ आदमी जो टोपी से कबूतर निकाल लेगा वगैरह, लेकिन कॉन्फेडरेशन का मैजिक ऐसा नहीं है। वो उसके बारे में बात नहीं कर रहे हैं। वो कुदरत से जुड़े हुए आ, उन चीजों की <clears throat> कुदरती जादू की बात कर रहे हैं जिसका कोई ध्रुवीकरण नहीं, जिसका आधार हमारी प्रकृति और हमारी कुदरत है। और ये बहुत गहरा असर करती हैं और उपचार करती हैं, और वो उपचार हमेशा सकारात्मक ध्रुविता का होता है। लेकिन ये कुदरत और प्रकृति को साथ लेकर चलती हैं और एक तरह से आपके अंदर या आपकी जिंदगी में आम, धातुओं का संतुलन बनाना या एक तरह से <clears throat> आपके अंदर एक संतुलन बनाने के ऊपर काम करती हैं, एक लय में काम करती हैं कुदरत और प्रकृति के साथ। और इनका जादू हमेशा बहुत ही संतुलित होता है और इसमें ध्रुवीकरण नहीं होता, लेकिन इसका नतीजा जो होता है वो हमेशा सकारात्मक होता है। और ये आ, काला जादू नहीं है। जो काला जादू असल में है, जो इस तरह का सकारात्मक सफेद जादू है जो कि किसी के भलाई के लिए किया जाता है, किसी के उपचार के लिए किया जाता है, उसी से कॉपी करके निकला हुआ उसका उल्टा रूप है काला जादू, जो दूसरों के बुराई के लिए किया जाता है, जो नकारात्मक है। जैसे कि एक पुरानी फिल्मों में दिखाते थे कि तंत्र मंत्र बोलते हुए एक बड़े से पतीले में पता नहीं क्या क्या डाला, पत्ते डाले, उसमें किसी की चिकन की टांगे डाली और कोई जड़ी बूटियां डाली और उसके अंदर मंत्र बोला, और इस तरह से ये सारी चीजें ये नकारात्मक हैं। और ये सकारात्मक जादू को कॉपी करके, नकल करके उसमें से निकाली गई हैं। तो यहाँ पर उस जादू की बात नहीं हो रही है। जहां यहाँ पर जिस जादू की बात हो रही है वो है, वो आपके अंदर से है। तो वो कहते हैं कि परिसंघ उस चीज की बात करता है जिसे आमतौर पर श्वेत अनुष्ठान कहा जाता है, जैसे हम हवन करते हैं उस तरह से। ये परंपरा मध्यकालीन ईसाई धर्म के रहस्यमय स्कूल से उत्पन्न हुई है। अभ्यास के अन्य रूपों के विपरीत जिन्हें जादू का नाम दिया गया है, सफेद जादू अत्यधिक सकारात्मक रूप से ध्रुवीकृत है और निर्माता के कुछ पहलू पर आह्वान पर आधारित है। मतलब जैसे भगवान का एक तरह से अनुष्ठान जब करते हैं, जैसे आ, गणेश चतुर्थी मनाते हैं, गणेश को घर लाते हैं, उनकी वहां स्थापना करते हैं, पूजा करते हैं, सत्यनारायण की पूजा करते हैं, हवन करते हैं, भगवान को बुलाते हैं, लक्ष्मी पूजन करते हैं दिवाली पे, वो भी सफेद जादू है। एक तरह से आप उस ईश्वरीय शक्ति को आ, का आह्वान कर रहे हैं, उनको बुला रहे हैं कि आके हमारी जिंदगी में सुख समृद्धि भर दो। उसके लिए आप कुछ पूजा पाठ करते हैं, कुछ मंत्र बोलते हैं, इस तरह से। और आ, ये इसमें, इस अभ्यास में कुछ भी भौतिक नहीं है, जो भी कार्य है वो आध्यात्मिक है। जब डॉन ने रा से पूछा था इस जादू वगैरह के बारे में, तो रा ने ये बताया था कि इच्छा पर चेतना में परिवर्तन करने की क्षमता के रूप में परिभाषित इसको सफेद जादू को किया था। और जब पूछा गया कि क्या ये परिभाषा स्वीकार्य है, तो ये डॉन ने रा से पूछा था ऐसा, तो रा का उत्तर ये था, इस परिभाषा को इस कार्य से संबंधित पिछली पिछला जो सवाल था तुम्हारा, आ, का संदर्भ देकर बेहतर ढंग से समझा जा सकता है। वो कहते हैं कि इसका ताल्लुक हमारे ऊर्जा स्वतः से है, मतलब हमारी एनर्जी बॉडी से है, और जादू में व्यक्ति जादू में व्यक्ति शरीर, मन, आत्मा में अपने अव्यक्त स्वतः के साथ काम कर रहा है। कार्य की प्रकृति के आधार पर आ, ये मिश्रण का आधार है, मतलब कार्य की प्रकृति पर आधारित है कि ये मिश्रण क्या होगा, कैसा होगा। और आगे वो कहते हैं कि इन कामकाजों को इंडिगो रे ऊर्जा केंद्र की सक्रियता में वृद्धि से सुविधा मिलती है। इंडिगो किरण ऊर्जा केंद्र को सभी ऊर्जा केंद्रों की तरह अनुभव से पोषित किया जाता है, लेकिन दूसरों की तुलना में कहीं अधिक इसे, जिसे हम व्यक्तित्व के अनुशासन कहते हैं, द्वारा पोषित किया जाता है। अम, उसके बाद ये जो बात उसने अभी समझाई, ये हमें दोबारा शुरुआत में जो कुओ ने कहा था उस पर ले जाती है, उस सवाल पर कि मैजिकल पर्सनालिटी, एक जो इंसान आ, जिंदगी का ये खेल खेल रहा है मल्टी डायमेंशनल गेम बोर्ड पे, तो जिसके बारे में सबसे कहाँ गया, आई एम सो सॉरी, शक्ति, प्रेम और यहाँ पे ना कुछ आ, उसमें प्रॉब्लम हो गई ट्रांसलेशन में। एनीवे, तो ये खंड हाँ, वहाँ जहाँ से शुरू हुआ था वापस हमें उसी उदाहरण पर ले जाता है जिसमें खिलाड़ी ने व्यक्तित्व को अनुशासित किया है और शक्ति, प्रेम और ज्ञान की क्षमताओं को विकसित करने के लिए आवश्यक चेतना पर काम किया है। सबसे परिचित सफेद जादू जो ईसाई सफेद जादू है, जो जिसके बारे में ज्यादा से ज्यादा लोग जानते हैं, या पवित्र कम्युनियन अनुष्ठान का ईसाई संस्कार है संस्कार है। ये एक पुजारी द्वारा यीशु मसीह की उपस्थिति का आह्वान है। एक बार जब पुजारी इस उपस्थिति का आह्वान कर लेता है तो वो इसे अपने मंडली के साथ साझा करता है, क्योंकि वो रोटी और शराब, मतलब बेसिकली ब्रेड एंड वाइन, शराब कहते हैं इसे, पर वाइन होता है वो, ब्रेड एंड वाइन वितरित करता है, जो अब मसीह के सार से भरपूर हो गया है। मतलब उस जिसके अंदर मसीहा का आशीर्वाद, एक तरह से आशीर्वाद की ऊर्जा भर गई है। मान्यता यह है कि ये सहभागियों को बिल्कुल नए प्राणियों में बदल देता है, जो फिर मसीह चेतना से भरपूर एक नया जीवन शुरू कर सकते हैं। इस परंपरा का किसी भी विस्तार से पता लगाना इस खंड के दायरे में नहीं है। इस सफेद जादुई परंपरा के बारे में और और अधिक जानने के लिए खिलाड़ी को द lawofone की चार पुस्तकें, उस जमाने में चार थीं, जिनको बाद में गैरी ने दो कर दिया था एडिटिंग करने के बाद, के साथ साथ बीसवीं सदी से के ब्रिटिश जादूगर विलियम बटलर की रचनाओं में रा की चर्चा को पढ़ने के लिए प्रोत्साहित किया जाता है। बीसवीं सदी में। हालाँकि मैं जादू पर रा समूह और बटलर के काम के एक पहलू पर चर्चा करना चाहूँगी, जो कि खिलाड़ी के जादुई व्यक्तित्व का विकास है। परिसंघ के अनुसार ये गेटवे के मेन्यू गेटवे के मेन्यू विकल्पों में से एक है। मतलब आप जब गेटवे के अंदर प्रवेश करते हैं और वहाँ पर आप क्या चाहते हैं, जिसका आप मैनिफेस्टेशन करना चाहते हैं, जिसको आप साक्षात करना चाहते हैं अपनी जिंदगी में, हमारा जादुई व्यक्तित्व क्या है? परिसंघ का सुझाव है कि ये उसका दूसरा नाम है जिसे वे हमारा उच्च स्वतः कहते हैं। उनका सुझाव है कि हम में से प्रत्येक के पास एक उच्च स्वतः है। उस उच्च स्वतः स्वयं का एक संस्करण है जिसे हम अंतरिक्ष समय की शर्तों का उपयोग करके भविष्य के रूप में सोचते हैं। और आगे वो कहते हैं कि कुओ उच्च स्वतः को कुछ इस तरह से बताते हैं, मैं जो आपका मूल है वह मैं, मतलब कहते हैं ना I am, तो वो मैं जो आपका मूल है वह प्रेम, ज्ञान और प्रेमपूर्ण बुद्धिमान करुणा के बारे में सिखाता है। जब ये सबक इस हद तक सीख लिया जाते हैं कि वे महत्वपूर्ण विकृति के बिना होते हैं, तो आप मुड़ते हैं और समय के माध्यम से पहुँचते हुए आप खुद को एक उपहार देते हैं। छठे घनत्व में अंततः मध्य घनत्व पर एक बिंदु होता है जिस पर कोई नहीं होता है, आ, कोई ध्रुवीकरण नहीं होता है। ये तब होता है जब आत्मा एकता, ज्ञान और करुणा से भरी हुई इस बिंदु पर पहुँच जाती है कि छठा घनत्व वाला स्वयं तीसरे घनत्व वाले स्वयं के भीतर गहरे दिमाग में आने वाले पूर्वाग्रहों को, नियति को जो पूरा हो चुका है, स्थान देता है। दूसरों की सेवा की सुंदरता मतलब यहाँ पर ऐसा क्यों है, एक second. Um, which are come to which are to come, the destiny which has been fulfilled, the beauty and the exactitude of service to others. मतलब कि दूसरों की सेवा की सुंदरता और सटीकता से जो किस्मत या नियति पूरी हो चुकी है उसको स्थान देता है। इसलिए जादुई व्यक्तित्व का उच्च स्वयं स्वयं का अंतिम अवशेष है जिसमें ध्रुवता शामिल है। और जब आप ध्रुवता पर आधारित विश्व भ्रम से निपटते हैं तो ये उपहार बेहद मददगार हो सकता है। बाकी के चैप्टर में आने वाले सभी चैप्टर्स में कार्ला ने चैनलिंग के बारे में बात की है कि चैनलिंग, उपचार और पवित्र कामुकता के बारे में बात की गई है। और ये जो हैं ये आपके कैसे कहूँ गेटवे के वे तीन मेन्यू विकल्पों में जो समानता है वो ये है कि उन्हें खिलाड़ी को सावधानी पूर्वक और सचेत रूप से अपने जादुई व्यक्तित्व में स्थानांतरित करने की आवश्यकता होती है। तो उपचार हो गया, चैनलिंग हो गई, पवित्र कामुकता हो गई वगैरह, ये सब चीजें जो हैं वो किस तरह से और आ, उनका इस्तेमाल किया जा सकता है या उनका क्या असर होता है वगैरह वगैरह। एक बार चैनलिंग और उपचार और पवित्र कामुकता वगैरह जब पूरे हो जाएँगे तो जो खिलाड़ी है वो अपनी जादुई व्यक्तित्व को त्याग देता है, जानबूझकर अपनी जादुई व्यक्तित्व को त्याग देता है। क्यों त्याग देता है ये तो मुझे नहीं पता। तो अपने उच्च स्वतः या जादुई व्यक्तित्व का आह्वान करने के लिए खिलाड़ी अपनी इच्छा और इरादा निर्धारित करता है। वो एक अंगूठी या कोई अन्य टोकन पहन सकता है जो उसके लिए उसको उसके रोजमर्रा के व्यक्तित्व से उसके जादुई व्यक्तित्व में इस जानबूझकर बदलाव का प्रतीक है। ओ, ओके। या वह केवल शारीरिक या दृश्य रूप से दृश्य रूप से कोई इशारा कर सकता है जो मैं करती हूँ। मतलब कार्ला वैसा करती है। मैं कल्पना करती हूँ कि मैं अपने जादुई वस्त्र को अपने सिर के ऊपर से खींचकर पहन रही हूँ। जब मेरा काम करने का सत्र पूरा हो जाता है तो मैं अपने सिर के ऊपर से वस्त्र उतारने की कल्पना करती हूँ। उच्च स्वतः के इस दृश्य को चेतन मन के लिए और अधिक वास्तविक बनाने के लिए खिलाड़ी अपनी जादुई वस्त्र को डिजाइन करने में कुछ समय बिता सकता है। उदाहरण के लिए मेरा गाउन एक सुंदर लहराता हुआ सफेद गाउन है जो एम्पायर कमर पर छाती के नीचे इकट्ठा होता है और एक हेयर बैंड द्वारा सेट होता है। अच्छा, आ, मैं अपने बालों की भी कल्पना करती हूँ जो आजकल रोजमर्रा की जिंदगी में छोटे काटे जाते हैं, लंबे हैं और मेरी पीठ पर शानदार ढंग से लहरा रहे हैं। ये जादुई व्यक्तित्व बिल्कुल वास्तविक है। इसे उपयुक्त वस्त्र पहनाना अच्छा है। मतलब इस तरह से आप अपने जादुई व्यक्तित्व के अंदर खुद को ढाल सकते हो। तो यहाँ पर ये चैप्टर खत्म होता है, लेकिन आगे मैंने सोचा था बस एक दो ही रह गए। एक्चुअली पांच छह चैप्टर्स हैं छोटे छोटे, जिसके अंदर चैनलिंग, उपचार, साइकिक अटैक और साइकिक अटैक का उपचार कैसे करना है, इस बारे में आ, कार्ला ने बहुत सुंदर तरीके से बताया है। मैं कोशिश करूंगी कि उसे आज कर दूं। Thank you.